नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, this is DHEERAJ DWIVEDI from GURUJI WORLD। दोस्तों ये वीडियो 2017 बैच का है और इनके लिए एग्जाम्स जो पहला पेपर है यानी 2017 बैच द्वितीय सेमेस्टर पहला पेपर पहले दिन प्रारंभिक वर्तमान प्रारंभिक शिक्षा, ठीक है। तो वर्तमान भारतीय समाज और प्रारंभिक शिक्षा से इम्पोर्टेंट क्या है, छः रूल आपको बताएँगे। सिक्स रूल पर आपको जो है स्टडी करनी है कम समय में, कम टाइम में, ठीक है। और जो अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो अभी चैनल को नीचे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि पाँच वीडियो आगामी आने वाली हैं। 2018 बैच, 2017 बैच, एक एक वीडियो हमेशा की तरह लाते रहेंगे, ठीक है। एक दिन में चार वीडियो अपलोडेड का हमने जो है टारगेट रखा हुआ है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखिएगा, पहला जो है इसमें पूछता है आपसे कि बौद्ध शिक्षा और वैदिक शिक्षा में असमानता का जो क्राइटेरिया है वो क्या है। आपको केवल टॉप फाइव भी अगर याद रहते हैं क्वेश्चन हॉल में, यानी जो एग्जाम हॉल आता है आपका, तो यहाँ पे बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि ये दो साल से रिपीट हो रहा है क्वेश्चन। तो असमानता में बौद्ध शिक्षा का पहले देख लीजिए, बौद्ध धर्म का प्रचार क्या था, प्रचार करना जो है मेन मकसद था, और ब्राह्मण धर्म का प्रचार करना मेन मकसद नहीं था, ठीक है, यानी वैदिक शिक्षा के अंतर्गत नहीं था ऐसा। दूसरा क्या है दोस्तों, दूसरा संघ का वर्चस्व था उस टाइम, और इधर गुरु गुरु का वर्चस्व था, यानी संघ ही सर्वे सर्वा होता था बौद्ध शिक्षा में, जबकि इसमें वैदिक शिक्षा में गुरु के हिसाब से ही सारे कार्यकलाप होते थे। अगला पॉइंट है शिक्षा समुदाय प्रधान थी, इसमें शिक्षा परिवार प्रधान थी, ठीक है। इसमें जो है आपके दो से तीन कुछ जो बता रहा हूँ, दो से तीन माइंड में सेटअप हो जाने चाहिए पॉइंट, ठीक है। इसमें कलांतर में विलासिता की ओर अग्रसर ये लोग थे, और जीवन सादगी पूर्ण था किसमें, वैदिक शिक्षा में, ठीक है। जाति, ये सबसे यहाँ से ले लेते हैं एक पॉइंट सिंपल सा, जाति धर्म से परे थे, और इधर जाति पर आधारित, यानी वैदिक शिक्षा जाति पर आधारित था, लेकिन बौद्ध शिक्षा ऐसा नहीं था, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर कुछ पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गए। अब संघ का एक और इंपॉर्टेंट है, यानी बौद्ध का संघ का विद्यालय पर नियंत्रण था, लेकिन इस पर जो है गुरुकुल नियंत्रण से मुक्त, ठीक है, वैदिक शिक्षा गुरुकुल नियंत्रण से मुक्त था, ठीक है। और यहाँ पर एक माध्यम संस्कृत थी, यहाँ माध्यम पाली भाषा थी, यानी बौद्ध शिक्षा का हमेशा जो है पाली भाषा में ही अभी तक हुआ है, पहली पाली है और जैन धर्म की प्राकृत भाषा में हुआ था, ठीक है। तो थोड़ा सा कठिन है, लेकिन एक दो पॉइंट आपके दिमाग में सेटअप होने। अगला पॉइंट पे जो बात करने जा रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किंडरगार्टन जो पॉइंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना, हंड्रेड परसेंट आने की आने की पॉसिबिलिटी है, ठीक है। फ्रॉवेल जो है, फ्रॉवेल ने क्या बोला था भैया, अगर आपसे एक बहुविकल्पी में क्वेश्चन पूछते कि किंडरगार्टन का जो उनको माना जाता है तो वो कौन है, वो है भैया फ्रॉवेल आपके, ठीक है, क्लियर। तो फ्रॉवेल ने अपनी शिक्षा संस्था को किंडरगार्टन के नाम से पुकारा है। किंडरगार्टन जर्मन भाषा का शब्द है, आपसे क्वेश्चन बहुविकल्प में पूछ सकता है कि किंडरगार्टन जर्मन है, लैटिन है, इंग्लिश है, हिंदी है, तो आपको आंसर करना होगा जर्मन भाषा का शब्द है, ठीक है, क्लियर।
आगे दोस्तों है कि दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला है किंडर जबकि दूसरा है गार्टन। यानी किंडर मीन्स होता है अर्थात यानी बालक, किंडर मीन्स क्या होता है बालक, और यार्टन मीन्स होता है उद्यान। इसी प्रकार फावेल ने पौधे की तुलना बालक से तथा शिक्षक की तुलना माली से करी है, विद्यालय की तुलना उद्यान से करी है। जिस प्रकार माल, माली जो है किससे है, जिस प्रकार माली उद्यान के पौधों की देखभाल करता है उसी प्रकार स्वाभाविक वृद्धि से मदद करता है, ठीक है। उसी प्रकार शिक्षक विद्यालय में उपयुक्त वातावरण का निर्माण करके बालक के स्वाभाविक विकास में सहयोग देता है। कुल मिलाकर हमारा पढ़ने का मकसद यही है दोस्तों यहाँ पर कि आपको थोड़ा सा दिमाग में बैठ जाए और रिवीजन हो जाए, लेकिन एक बार आप लिख के ज़रूर इसको देखना, ठीक है। अगली क्वेश्चन बात कर लेते हैं कि जातिवाद जो चल रहा है, यहाँ से एक नंबर आपका हमेशा पूछा जाता है, तो ये याद रखना। जातिवाद के प्रमुख दुष्परिणाम, तो जातिवाद क्या है? जातिवाद मतलब जो है प्रजातंत्र के लिए नुकसानदायक है, जो हमारे यहाँ शासन है यानी जो हमारा लोकतंत्र है उसके लिए क्या है, जातिवाद नुकसानदायक है। राष्ट्रीयता के विकास में बाधा, राष्ट्रीयता पर भी लिखने के लिए आपको आएगा एक, ठीक है। कहता है कि राष्ट्रीयता भैया है क्या, तो राष्ट्रीयता मीन्स आप जब समझ लीजिएगा किसी भी देश में या किसी भी समाज में सभी धर्म जाति संप्रदाय के लोग आपस में रहते हैं, ना ही उसमें कोई भाषाई क्षेत्र, ना ही उसमें कोई धर्म के अंतर्गत कोई भी उनके अंदर मतभेद होता है, ठीक है। ये नॉर्मल सी बात, सिंपल सी बात सुन लीजिएगा राष्ट्रीय एकता के बारे में, ठीक है। तो अब यहाँ पर वही चीज़ पूछ रहा है कि जातिवाद के प्रमुख दुष्परिणाम, तो राष्ट्रीयता के विकास में बाधा यानी राष्ट्र की एकता और राष्ट्रीयता, जो राष्ट्रीय राष्ट्र में रहने वाले लोगों के प्रति जो हमारी एकता है, ठीक है। नैतिक पतन हो सकता है, भाई भतीजावाद का प्रोत्साहन, बहुत सारी सरकारें आई हैं उनमें ऐसा कुछ हुआ है, आप जानते ही हैं। सामाजिक एकता में बाधक है ये, देश के सर, सर्वांगीण विकास में जो है बाधक क्या है, जातिवाद बाधक है, क्योंकि देश का सर्वांगीण विकास तभी संभव है जब सभी धर्म जाति संप्रदाय के लोग एक साथ मिलकर रहेंगे किसी समाज या किसी देश में, ठीक है। सामाजिक तनाव रहेगा जब भैया एक गुट जो है तेज रहेगा, एक गुट जो है अलग धर्म का है, एक गुट अलग धर्म का है, जातिवाद पर जो है हम लोग बात करते हैं तो फिर सामाजिक तनाव रहेगा, ठीक है। अगली जो बात इंपॉर्टेंट है, काफ़ी यहाँ से क्वेश्चन बना है, देखिएगा हमेशा तरीके से बनता रहा है और फिर भी बनने के चांस हैं। अंतर्राष्ट्रीय एकता बनाने में अध्यापक की भूमिका, सभी को पता है लिखना क्या है, लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट सरल भाषा में समझाने की कोशिश करेंगे और आपसे एक विनम्र निवेदन है सभी बहनों से, सभी मित्रों से जो आप सुन रहे हैं हमें, क्योंकि वीडियो आती रहेगी, आप ये हमें ज़रूर बताएँ कि किस पर आप वीडियो चाहिए। कम समय बच, बचा हुआ है एग्जाम्स का, और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप शहर से बाहर रहते हैं, आपको कोई डीएलएड संबंधी न्यूज़ अपडेट नहीं मिल पाती है, तो हम आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश करते हैं। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कोई भी गलत न्यूज़ आपको फेक न्यूज़ नहीं देते हैं, ये हमारा वादा है। और ये सभी हमारे जो हमारा परिवार है, ये हमारा परिवार जानता है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अंतर्राष्ट्रीय एकता बनाने में अध्यापक की भूमिका बताइए। प्रत्येक राष्ट्र की अपनी सभ्यता, संस्कृति, रीति, व्यवहार, नीति, धर्म के प्रति प्रेम होना आवश्यक होता है। जैसा हम अभी बता चुके हैं कि एकता के अंतर्गत क्या होता है। अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना की आवश्यकता एवं महत्व को निम्न, निम्नवत व्यक्त किया जा सकता है। तो सबसे पहले अध्यापक की भूमिका राष्ट्रीय एकता में कैसे सहायक है? जैसे संपूर्ण विश्व की सुरक्षा एवं सुरक्षा के लिए अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव की आवश्यकता है, ठीक है। अगर आपको ये नहीं रहता है तो अगला पॉइंट देख लीजिएगा, याद हो जाए आपको, कम से कम तीन पॉइंट तो याद ही होने चाहिए। विश्व के सभी राष्ट्रों के निवासियों में मानवीय मूल्यों तथा सद्गुण के जो सद्गुण होता है, मतलब अच्छे गुणों के उद्भव के लिए आवश्यक है। समस्त देशों के आर्थिक एवं वैज्ञानिक विकास के लिए जरूरी है। क्या जरूरी है भैया? यही तो जरूरी है। भूमिका बताइएगा, अंतर्राष्ट्रीय एकता मतलब अंतर्राष्ट्रीय एकता में अध्यापक की भूमिका, यही बताने की कोशिश कर रहा है कि जो है समस्त देशों की आर्थिक एवं वैज्ञानिक विकास के लिए जरूरी है। पिछड़े राष्ट्रों को इसके विकास का अवसर मिलता है। प्रत्येक देश में विद्यमान आंतरिक मतभेद, आतंकवाद आदि को समाप्ति में यह महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, ठीक है। अगला जो है, विविध राष्ट्रों में परस्पर आदान प्रदान, आवागमन, शैक्षिक भ्रमण हेतु आवश्यक है। अगर ये क्वेश्चन नहीं याद होता है तो एक बार ट्राई करो लिख के, ठीक है। यहाँ पर बताने का मकसद ये है कि आपको कैसे जो है किन पॉइंट्स पर जो है ध्यान देना है। सभी विषयों पर वीडियो आ रही है, परेशान नहीं होना। ये देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय जीवन में शिक्षा के कार्य क्या हैं? राष्ट्रीय विकास, भावनात्मक एकता, राष्ट्रीय एकता, सामाजिक कुशलता में वृद्धि, नेतृत्व की तैयारी, सार्वजनिक हित को प्राथमिकता। बता रहा हूँ कैसे क्या क्या है। देखिए राष्ट्रीय जीवन में शिक्षा के कार्य, राष्ट्रीय जीवन में शिक्षा के विभिन्न कार्य क्या हैं? तो राष्ट्रीय जीवन में क्या है? कुशल व्यक्ति तैयार करना। भैया राष्ट्रीय जीवन में शिक्षा, शिक्षा क्या करती है? कुशल व्यक्ति को तैयार करती है, ठीक है। भावना, ये राष्ट्रीय का विकास करती है, राष्ट्रीय एकता में सहायक होती है। जैसे सभी लोग अगर हम शिक्षित हैं, अगर हम किसी समाज में रह रहे हैं तो फिर क्या है, उसमें राष्ट्रीय एकता बनी रहेगी, नेतृत्व की तैयारी होगी, सामाजिक कुशलता में वृद्धि होगी, सार्वजनिक हित को प्राथमिकता मिलेगी, ठीक है। एक दो पॉइंट आप याद रखना। यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि नवीन शिक्षा नीति 1986 की महत्वपूर्ण विशेषताएं। अब ये पूछ सकता है नवीन शिक्षा नीति किस सन में आई है? 1986 में। तीन क्वेश्चन आपके ऐसे रहते हैं जो सन से संबंधित होते हैं, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर देखिएगा क्या महत्वपूर्ण विशेषताएं, शिक्षा को प्रथम बार इतना महत्व दिया गया है 1986 नीति के अनुसार, एक राष्ट्रीय शिक्षा संरचना दी गई है 1986 के अनुसार। इसी प्रकार जो है आगे बताया है कि राष्ट्रव्यापी पाठ पाठ्यक्रम की रचना करी गई है 1986 के अनुसार, ठीक है।
केंद्र सरकार की भागीदारी उन्नीस सौ छियासी, शैक्षिक अवसरों की समानता पर बल उन्नीस सौ छियासी के अनुसार, दक्षता एवं प्रभावकारिता को प्रोत्साहन उन्नीस सौ छियासी के अनुसार, व्यावसायिक शिक्षा उन्नीस सौ छियासी। तीन पॉइंट तो कम से कम याद ही रहना चाहिए, ठीक है। तो बता दें वीडियो जो है कैसा लगा आपको, थोड़ा सा आवाज़ में परिवर्तन है हमारी, और आपको बता देते हैं कि ये वीडियो जो है थोड़ा सा टफ हो सकता है, लेकिन इतना ही टफ नहीं है कि आपको केवल लिख के, मैंने आपको बताया था कि जो भी आपको पढ़ना है लिख के पढ़ना है। आपको अपने सुझाव हमें जो है कमेंट जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।